दोस्तों, हम में से हर कोई शाम की चाय के साथ कुछ न कुछ नमकीन खाना तो पसंद करता ही है। बाज़ार से जो नमकीन लाइए वो मैदे की बनी होती है और फिर उसमें इतना ज़्यादा मोयन पड़ा होता है कि एकदम मुंह में खाओ तो ऐसा लगता है कि सिर्फ घी ही आप चबा रहे हो, तेल चबा रहे हो, तो बहुत ही ज़्यादा गंदा लगता है, अजीब सा मन हो जाता है। तो आज हम घर पे ही बनाएंगे ऐसा नमकीन जो कि खाने में भी हेल्दी है और मज़ा भी आएगा आपको खाने में। तो इसके लिए मैं यहाँ पे ले रही हूँ आटा। मैंने 300 ग्राम आटा लिया है और इसमें मैंने एक चम्मच नमक ऐड किया है। थोड़ा सा अजवाइन को हाथों पे क्रश करके मैंने इसमें डाला है और थोड़ी सी Kalonji मैं इसमें डालूंगी। Kalonji का टेस्ट इस नमकीन में अच्छा लगता है और आप इसे बना करके खूब अच्छी तरह से स्टोर करके भी रख सकते हैं, महीनों तक ये ख़राब नहीं होता है। अब इसमें हम डालेंगे मोयन। मोयन में आप Desi Ghee का ही इस्तेमाल कीजिएगा, ये एक हेल्दी ऑप्शन है और इससे नमकीन हमारी करारी बनती है और काफ़ी समय तक ये अच्छी बनी रहती है। अब हम क्या करेंगे कि मोयन को अच्छी तरह से लगाने के बाद इसे चेक करेंगे। मोयन चेक करने का सबसे इजी मेथड है ये कि हाथों में आप इस तरह से लड्डू बनाइए और ये बंध जाना चाहिए। वैसे रेशियो ये होना चाहिए कि अगर आप 250 ग्राम आटा ले रहे हैं तो उसमें 60 ml तक आप इसमें मोयन ऐड कर लीजिए। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसका हम एक टाइट डो तैयार करेंगे। डो को जब आप टाइट लगाएंगे तभी आपके नमकीन खस्ता बनेंगे, तो इस बात का आप खास ख्याल रखिएगा। और यहाँ पे देखिए आटा हमारा खूब अच्छी तरह से गूंथ गया। आप देख रहे हैं ये थोड़ा सा रफली आपको दिख रहा होगा, बस ऐसे ही हमें लगाना है। और अब एक लोई निकालेंगे बड़ी सी हम, और इस तरह से हाथों पर जिस तरह से मैं घुमा रही हूँ ना, इससे आसानी से ये गोल हो जाता है। आपको ज़्यादा मेहनत नहीं लगानी पड़ेगी। और ये देखिए इस तरह से ये चिकना गोला हमारा बन करके तैयार हो जाएगा। और अब इसे हम इस तरह से बोर्ड पे रखेंगे और इस तरह से साइड से बेलते हुए, कभी भी आप जब टाइट आटा हो ना तो आप इसे साइड से बेलिए, या फिर पराठे भी अगर आप बेलते हैं तो साइड से उसे बढ़ाइए। साइड से बढ़ाने से क्या होता है कि ये आसानी से बिलता भी है और फिर अच्छी तरह से ये फैलता भी है। और ये लीजिए बातों बातों में हमारी रोटी भी अच्छी तरह से बिल करके तैयार हो गई है। बहुत ज़्यादा इसे मोटा नहीं रखना है, ना ही बहुत ज़्यादा पतला करना है। अब इसके चारों किनारों को हम कट करके इस तरह से निकाल लेंगे। ये थोड़ा सा रफली आपको दिख रहा होगा, तो हम इसे निकाल देंगे ताकि तलने में आसानी होगी। एक तरह के हम इसमें डालेंगे तेल में तो एक समान जो है वो लाल होंगे, नहीं तो फिर क्या होगा कि ये साइड वाले डालेंगे तो ये जल जाएंगे। तो आप इस तरह से किनारों को कट करके निकाल लीजिएगा और इसकी लोई फिर से तैयार हो जाएगी और फिर ये अगले बैच में इसे हम ले लेंगे। और चलिए अब इसके हम स्लाइसेस बनाते हैं, बिल्कुल पतले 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 ही काटिएगा, अच्छा लगता है, थोड़ा सा कुरकुरा भी लगता है और खाने में परोसने में भी अच्छा लगता है। तो मैं इसे पतला पतला ही काट रही हूँ।
तलने में भी आसानी होती है, अगर पतला पतला रहता है तो बहुत टाइम नहीं लगता है तलने में। एक साइड से ये कट करके तैयार हो गया है और अब इसे हम बीच से आधा भाग में इस तरह से कट करेंगे। आप चाहें तो थोड़े से और छोटे भी कर सकते हैं, लेकिन ये लंबा स्टिक जैसा रहता है तो लेकर के इसे पकड़ करके खाने में भी आराम लगता है, चाय में डुबोने में भी आराम रहता है, इसलिए मैं इसे इस तरह से कट करती हूँ। और ये लीजिए, सारे के सारे नमकीन हमारे कट करके तैयार हो गए हैं। दिख रहे हैं ना अच्छे? और चलिए अब इन्हें फ्राई कर लिया जाए। यहाँ मैंने कढ़ाई में तेल गरम होने के लिए रख दिया था। फ्लेम को बिल्कुल मैंने लो टू मीडियम ही रखा है और अब मैं तेल को चेक कर रही हूँ। ये देखिए, तेल में जब हम एक टुकड़ा डालेंगे तो ये बिल्कुल से ऊपर नहीं आना चाहिए। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ये धीरे धीरे से इसके बबल्स निकल रहे हैं और ये धीरे धीरे ऊपर की तरफ आ रहा है। तो तेल हमारा बिल्कुल ठीक है। और अब इसमें हम थोड़ी थोड़ी मात्रा में डालते हुए नमकीन को तलेंगे। एक बार में बहुत ज़्यादा मत डालिएगा, नहीं तो फिर क्या होगा कि तलने में आसानी नहीं होगी। तो थोड़ी थोड़ी मात्रा में ही, जिस मात्रा में आपने तेल डाल रखा है कढ़ाई में, उसी मात्रा में आप डालिएगा। और इसे धीमी आंच पर डालने के समय बिल्कुल धीमी आंच रखिएगा। थोड़ा सा ये हल्का सा इसका कलर चेंज होगा, उसके बाद हम फ्लेम को मीडियम कर देंगे। मतलब लो टू मीडियम आप देख लीजिएगा, अगर ज़्यादा गर्म हो जाए तेल तो बिल्कुल लो कर दीजिएगा या फिर इसे मीडियम आंच पर ही तलिएगा। तो इस तरह से आपके नमकीन खूब अच्छे बनकर के तैयार होंगे। तो इस बात का आप खास ख्याल रखिएगा, नमकीन कुरकुरा बने, खास्ता बने, इसके लिए तलना ही सबसे अच्छा होना चाहिए। और ये देखिए, बातों बातों में ही नमकीन हमारी खूब अच्छी तरह से ये सिक गई है, कलर इसका खूब सुंदर आ गया है। और अब इस स्टेज पर हम इसे निकाल लेंगे। बहुत ज़्यादा डार्क मत कीजिएगा, नहीं तो फिर कड़वा लगेगा खाने में। और बहुत ज़्यादा मतलब इसे मतलब वाइट रहे ऐसा भी मत निकालिएगा। तो इस तरह से थोड़ा सा ये गुलाबी कलर आ जाए इसका, हल्का सा ब्राउन, तब इसे निकालना है। और ये देखिए, एक बैच हमारा तैयार हो गया है। और इसी तरह से हम बाकी के बैचेस भी तैयार कर लेंगे। थोड़ी थोड़ी मात्रा में डालते हुए, डालते समय सावधानी रखिएगा, इसे साइड से ही डालिएगा। और इस तरह से सारी नमकीन हमारी तैयार हो जाएगी। यकीन मानिए दोस्तों, ये नमकीन बहुत ज़्यादा टेस्टी लगती है खाने में, बहुत ज़्यादा ऑयली नहीं लगती है। तो आप इसे ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। और ये लीजिए, हमारी नमकीन बन करके तैयार हो गई है। लग रही है ना लाजवाब? और इसकी आवाज़ सुनिए दोस्तों, है ना क्रिस्पी? बहुत ज़्यादा खस्ता बनी हुई है। इसे मैं आपको तोड़ करके भी दिखा रही हूँ। ये देखिए, आपको तोड़ने से लग रहा होगा कि ये हार्ड नहीं है, मतलब सॉफ्ट भी है और खस्ता भी है। तो आप ये वाली रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा दोस्तों। रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। फेसबुक पे देख रहे हैं तो मुझे फॉलो ज़रूर से कीजिएगा। धन्यवाद।